हेलो फ्रेंड्स मैं उपार पुडेल और आप देख रहे है टेकावनली चैनल और आज मैं एक जो हमारे वीवर है उनका जो कमेंट है वो लेके मैं इसका वीडियो बना रहा हूं जो कि था एक एक एमडी कम्पुटर के बारे में तो एमडी कम्पुटर एक वेबसाइट का नेम है जो कि आपको प्रोवाइड करता है बहुत सारे कम्पुटर प्रोडेक्ट्स चलिए हम उसे डिस्क्रिप्शन में देखते है कि ऐसा क्या है उसके अंदर तो मैं यहां पर लिखूंगा mdcomputers.in यह मुझे ले जाएगा उसकी वेबसाइट पर जहां पर है mdcomputers.in लोड होता हुआ अब यहां पर आपको बहुत सारे टैब्स दियो है मैन्यू बार में तो हम पहले सबसे पहले स्टार्ट करेंगे शॉप बाई कैटेगरी से पहले बता दे रहा हूं कि यह यहां पर अगर सबसे पहले देखे तो चॉप बाई कैटेगरी में आपको यह सब कुछ एक कैटेगरी वाइस दिया हुआ है कि आप अमारी वेबसाइट पर आये हो और आपको दिया हूआ है तो आपको आपको ऐसे इंडिवीजियली खारिजना है तो आपको व्यूस्पुल है यहां पर प्रोसेसर का जो कैटेगरी जो दिया हूँ है एक्स्ट्रीम लेवल हाइं अर्ण विड रेंज मुलाब आपका जो यूज है उसके उपर आपको जो भ दिया हुआ है कि स्टोरेज एक्टरनल हर्डेस इंटरनल हर्डेस्क एससी ड्राइब लग सब कुछ अवेलेबल है इस वेबसाइट पर यहां पर माउस में भी आप सेक्शन्स देख सकते हो कि गेमिंग माउस लेना है माउस मैट्स लेना है बहुत साइड लोग होते हैं इनको कि देखके हुए हमें कि सबी लोग है व involved everyone को कटरीज भी होता है जसको जैसा हुज करना है वैसे यह पर कैटरेज दी है यह तो मुझे बहुत पसंद आएगी सब कुछ ऐसे अरेंज किया हुआ है कि कुछ ऐसे उल्टा सुल्टा नहीं कि बाइग सुछ भी देदिया और हुआ है दूसरा टैब है शॉप बाइब तो यह एक ब्रैंड का टैब बोल सकते हैं आप इसमें आपको दिया हुआ है कि अंदर यह सारी सीरी अवेलेबल है यह प्रडेक्स अवेलेबल है आपको एमडी का क्या पर्चेस करना है तो आप व्यूमोर में कर सकते हो एपल में भी है कि ईपल तो लेना है पर iMac लेना है मैक मीनि लेना है यह मफ़िक्ट्र भी मुझे दिखाता है और यहां पर एपको यह एक पर और यह दॉए स्यावकरत की पोला Awards मिल전 बहुत से लोगों confusion होता है कि हम कौन सा laptop ले तो यहाँ पर देखिए इन्होंने laptop में भी सीरीज जी वे कि फ़र बीगीनर यूजर्स और गीमिंग यूजर्स इसको graphic designing करना है वो कौन सा ले तो यहां पर आप लोग मुझे पता है बहुत से लोग होते हैं जो अपने घर में से क्योंगी computer engineer को पुछते हैं कि मैं कौन सा laptop लूँ और आपकी ज़रूरियात होती है उसके उपर उनको बोलते क्यों मुझे ऐसी ज़रूरत है यह हो है काफी टाइम ऐसा होते हैं कि आप गलत क्यों लेगा आपको यूज में नहीं है तो यहां पर लैप्टॉप में भी ऐसा इन्होंने सोच के रखा है टैब्स में की बहुत साथ कर रहा है लैप्टॉप सीखना तो उसके लिए कौन सा लैप्टॉप चलेगा मिंस जैसे की गेमर है तो गेमर वाले को बहुत जादा र कि दो जो श्रीगेमर से वह यह सेक्शन को चूज करते है इना कि यहां पर जो साइड में जो ऑफिश्यल प्रोफेशनल उसर होते हैं यह था हमारा लेप्टॉप का सेक्शन तो अगल जाते हैं पैरिफेरल्स पे तो पैरिफेरल्स पे देखिए इन्होंने यहां पर ऐसे सर भी प्रोवाइड कर रहे हैं स्पीकर आपको एसे सरी में जाओ तो स्पीकर सबसे कॉमन चीज़ होती है जो कि सब को यूज होती है और यहां पर 2.1 4.1 5.1 इतनी डिस्क्रिप्ट क्यों कैटेगरी वाइस यह वेबसाइट बनाई गई है बहुत ही अच्छा है तो यह पेरिफेरल्स का जो सेक्षान है वह भी बहुत अच्छा है कि आपको यहां पे इतने ओप्शन्स दिये गए हैं ना कि आप इजी चूज कर सकते हो इसमें से और सबसे बड़ी बात होती है किसी के लिए नया पीसी लेना तो लैप्टप तो ठीक है कि इसको एसेंबल कर करकी दिया होता है पर जब नए परसनल कंप्रूटर डेक्स्टॉप की तो वह होता है कि मैं माऊस कौन सा लू कीबड कौन सा लू रैम कौन सी चूज करूं तो उनके लिए यहां पे इन्होंने एक अलग टैब दिया हुआ है बिल्ड यार ओन पीसी में ऐसा है कि आपको यह ठीक है छोगे है मैं लिंक सतोकी है है और यह लूड़ होगे है यहां पे दियो हुए म्यूận कि है को दूख को से लिए दिया हुआ है कि लेना है इंटल का रेना है इंटल का एम ड? यहां यहां पर उसके प्रड़क्स जो है वह लोड़ करके देगा आपको तो ऐसे यह है यह सारे यहां पर देखिए मेमरी दी हुए SSD, hard disk, video card, power supply बहुत सारे options दी हुए है और जैसे यह आप यह सब सिलेक्ट कर लोगे तो यहां पर आपको जो total price है वो दिखा देगा कि इतना आपका जो price है वो होगा और आपको अगर यह सारे चीज़े यहीं से purchase करनी है तो इसे check out भी कर सकते हो यहां पर इस website में से purchase करने की सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आप यहां से कोई चीज़ पर्चेस करते हो तो दूसरी website के मुकाबले बहुती कम price में मिलती है और जैसे कि मैंने यहां पर कुछ भी select किया और मैं उसे compare करूंगा किसी और website से जैसे मैंने यह video बनने से पहले इक बाइस को research में डाला था तो मैंने यहां पर एक component select किया था वो था 16,000 का और मैंने बाहर जाके देखा दूसरी website के तो उसकी price चल रहे थी 17-18,000 लब यहां पर आपको 500 या और 1,000 रूपीस का difference दिख सकता है बाकी सारी website से तो अगर आपको कोई भी component purchase करना है PC का तो मैं यही बोलूँगा कि अगर आप online ले रहे हो तो यहीं से लो क्योंकि बाहर वो बहुत ही महिंगा मिलता है यह अगर आप बहुत सारे प्रोसेसर से यह अगर आप दूसरी website पर जाके compare करोगे ना तो यह जैसे 23,000 का है ना यह आ आप बहुत सारे फाइदे हो सकते हैं आपको कि आप online purchasing कर रहे हो तो फड़ा सा research करके purchase करो ना कि जैसे भी हाँ मुझे लेना है मेरे पास पैसे पड़े ले गया ऐसे भी नहीं करना चाहिए और यह थी यहां पर हमारी website अगर आपको directly कुछ सार्च करना थे यहां पर entire search दिय है यहां से सीधा intel कर देखें इंटेल की सारी चीज़े दिखाया मुझे है वैसे यह है एक बहुत अच्छी website अगर आपको online computer sml करना है या फिर purchase करना है तो अगर पसंद आया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि मैं रोज ऐसा है वीडियो लेकर आता रहता हूं और यह वीडियो मेरा एक request पर बनाया गया है तो मैं मैं उस इंसान को thanks करना चाहूंगा या मुझे भी नहीं पता था ऐसी अच्छी website है मैं भी अगर आप कुछ purchase करना है तो यह से करूंगा चलिए तो मिलते हैं हमारे next वीडियो में और देखते रहे टेक आउनल चैनल प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और अगर आपके फ्रेंड्स को नहीं पता है यह चीज़ के बारे में तो प्लीज उन्हें शेर कीजिए क्योंकि भई फ्री में है शेर करो नौलेज भढ़ाओ वाई बाई